Hey everyone, Tanu Malik this side. So first flight की आपकी पूरी तैयारी हो चुकी है। हमने उसके चैप्टर्स और पोम्स दो अलग अलग वीडियोस में किए हैं, वो आप तैयार कर चुके होंगे। जो यहाँ पे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उन वीडियोस से अपने एग्जाम की तैयारी ज़रूर करें। तो आज हम कर रहे हैं फर्स्ट फ्लाइट की पोम और उनके पोएट। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। पहले मैं आपको पोम और उनके पोएट्स बहुत अच्छे से विद ट्रिक्स लर्न करवाऊंगी और एंड में आपके थ्री टेस्ट हैं। अगर आप उन थ्री टेस्ट को अच्छे से क्लियर कर लेते हो भी, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है, मीन्स आपको सारे लर्न हो चुके हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये है आपके सामने फर्स्ट फ्लाइट की पोम्स और उनके पोएट। टोटल टेन पोम्स हैं। First is dust of snow. अब एग्जाम में हमारे साथ क्या प्रॉब्लम होती है, इतनी सारी पोम्स हैं और पोएट है। जैसे ही एग्जाम में हमारे सामने क्वेश्चन आता है तो हम पोम कोई और लिख देते हैं और पोएट कोई और लिख देते हैं, क्योंकि हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए, ताकि हंड्रेड परसेंट आपका आंसर सही हो, हम छोटे छोटे ट्रिक्स करेंगे। जैसे फर्स्ट है डस्ट ऑफ स्नो। अब इसको हम कैसे लर्न करेंगे? डस्ट ऑफ स्नो, इसमें एक वर्ड है स्नो। स्नो हमें पता है जो बर्फ गिरती है उसके जो फ्लेक्स है वो स्नो के लिए यूज होता है। इसी की एक टर्म है फ्रॉस्ट। फ्रॉस्ट क्या होती है? जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तो पानी जम जाता है जगह जगह पर, जैसे घास पर जम जाता है, कोई भी स्टील की चीज़ है उस पाइप पर जम जाता है, तो उसको बोलते हैं फ्रॉस्ट। तो स्नो की ही फॉर्म होती है फ्रॉस्ट। तो जैसे ही आपके पास आएगा डस्ट ऑफ स्नो, उसका आंसर आ जाएगा रॉबर्ट फ्रॉस्ट। इसी तरह से आपकी सेकंड पोम है फायर एंड आइस। आइस वो भी बर्फ ही है और फ्रॉस्ट वो भी इसी की फॉर्म है। तो ये जो हमारी पहली दो पोम्स हैं, dust of snow and fire and ice, इससे हमें लर्न हो गया है कि इसका जो पोएट है वो है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। अभी आप साथ साथ लर्न कर लो, अभी आपको लर्न हो जाएगा। थर्ड है a tiger in the zoo. अब आपने ध्यान रखना है, जू में टाइगर को रखा गया है तो उसकी जो फ्रीडम है हमने छीन ली, उसको फ्रीडम कम मिली है। तो a tiger in the zoo less, less से आप याद रखोगे, a tiger in the zoo less ले नॉरिस, उसको लेस फ्रीडम मिली है, लेस ले नॉरिस। और इसका जो सेकंड वर्ड है नॉरिस, नो रीस, वो कोई रीस नहीं कर सकता क्योंकि वो जू में बंद है। ये थोड़ा सा फनी है, लेकिन अगर आपके पास कोई और अच्छा ट्रिक है जिससे आप इसको लर्न कर सकते हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, right. A tiger in the zoo less ले no Rees. Okay, fourth is how to tell wild animals. इसका हम कैसे याद रखेंगे? यहाँ पर वर्ड है टेल। टेल का राइमिंग वर्ड क्या है? Well. Caroline Wells. How to tell wild animals, tell well, Caroline Wells. Fifth है द बॉल पोम। अब ये जो बॉल है, बॉल से सबसे पहले कौन खेलना स्टार्ट करता है? जब बच्चे छोटे होते हैं। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनके मोस्ट कॉमन जो English नेम्स हैं वो है जॉन, उसमें जॉन आता है। तो बॉल के साथ कौन खेलता है? जॉन। पूरा नाम क्या है? John Berryman. The ball poem, John Berryman. Amanda, अमेंडा, अब अमेंडा और रॉबिन क्लेन, इसका कोई ट्रिक नहीं बन रहा है तो हम सिंपली याद रखेंगे कि अमेंडा का फ्रेंड है रॉबिन, अमेंडा का फ्रेंड है रॉबिन। नेक्स्ट है द ट्रीज। अब आज के टाइम में जिस भी कंट्री के पास ट्रीज हैं वो कैसी है? रिच कंट्री है। तो trees, Adrienne Rich, the trees Adrienne Rich. Fog, fog हम कहाँ देखते हैं? अपनी गाड़ी से बाहर देखते हैं। हम रास्ते में जा रहे हैं, अपनी कार से या बस से बाहर देखें तो हमें फॉग नजर आती है। और फॉग कहाँ पर होती है? जमीन पर। तो एक तो हमने यहाँ पे याद कर लिया कार, कार से हम बाहर देख रहे हैं। कार्ल सैंडबर्ग, सैंड के ऊपर होती है फॉग, कार्ल सैंडबर्ग। आगे चलते हैं ninth poem, the tale of Custard the dragon. अब जो ड्रैगन है उसने क्या कर दिया था? पायरेट को मार दिया था, उसने नाश कर दिया था। तो Ogden Nash, the tale of Custard the dragon, Ogden Nash. Last is for Anne Gregory. तो ये कितनी वर्ड्स की पोम है? ये थ्री वर्ड्स की पोम है। और जो इसका पोएट है विलियम बटलर यीट्स। ऊपर से हमने जितने भी पोएट किए हैं उसमें से किसी का भी नेम थ्री वर्ड्स का नहीं है, तो ये हम याद रखेंगे विलियम बटलर यीट्स, ये भी थ्री वर्ड्स का है। For Anne Gregory, William Butler Yeats. तो होप आपको लर्न हो गया होगा। ट्रिक्स एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए। स्नो और आइस, इसने हमने याद किया है Robert Frost. A tiger in the zoo, zoo freedom कम मिली है लेस्ले नॉरिस। टेल से well, Caroline Wells. Ball, ball से हमने याद किया है John, John Berryman. Amanda, Amanda का फ्रेंड है रॉबिन। ट्रीज, ट्रीज से हमने रिच याद किया है Adrienne Rich. फॉग, फॉग हम कार में से देखते हैं, जमीन पर होती है, Carl Sandburg. Tale of Custard the dragon, dragon नाश कर देता है, Ogden Nash. For Anne Gregory, W B Yeats. तो होप यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से लर्न हो गया है। अब आपका टेस्ट टाइम है। तो यहाँ पर जो आपके लिए टेस्ट है, एज इट इज सिमेट्री में मैंने पोम्स लिखी हैं जैसे अभी आपने लर्न किया था। फर्स्ट है डस्ट ऑफ स्नो, कौन है poet? Robert Frost. Second fire and ice, दोनों के पोएट कौन है? Robert Frost. Third is a tiger in the zoo, zoo में फ्रीडम लेस मिलती है, जू के साथ क्या आ जाएगा? लेस्ले नॉरिस। ये टेस्ट आप खुद कर रहे हो, मेरे बोलने से पहले आपको आंसर आना चाहिए। तो हमने आंसर लिख दिया Leslie Norris. Fourth is how to tell wild animals. Tell का क्या राइम किया था हमने? वेल। तो इसका क्या पोएट बन गया? Caroline Wells. Fifth poem is the ball poem. Ball से कौन खेलता है? जॉन खेलता है, John Berryman. Six is Amanda. Amanda का फ्रेंड कौन है? हमने याद किया था Robin Klein. Seventh is the trees. जिस कंट्री के पास ट्रीज है वो कैसी है? रिच। तो पोएट का नेम क्या आ गया? स्पेलिंग ठीक लिखना इसके बिल्कुल, एड्रिन, एड्रिन रिच। एड्रिन के स्पेलिंग जरूर रिवाइज कर लेना। Next is eighth poem fog. Fog हम किसमें से देखते हैं? कार में से देखते हैं। तो कार्ल सैंडबर्ग, सैंड के ऊपर होती है, Carl Sandburg. Ninth is the tale of Custard the dragon. Dragon क्या कर देता है? नाश कर देता है। तो Ogden Nash, Ogden Nash. Last is for N A Gregory. मैंने आपको बताया था कि इस पोम में थ्री वर्ड्स हैं, तो जो पोएट है उसके भी थ्री वर्ड्स हैं। कौन सा पोएट है ऐसा? वो है विलियम बटलर यीट्स। अगर पूरे स्पेलिंग याद नहीं होते तो हम सिंपली लिख सकते हैं डब्ल्यू बी यीट्स, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तो फर्स्ट टेस्ट आपका कंप्लीट हो गया, होप आपके फुल मार्क्स आए होंगे। आगे चलते हैं। Next test is match the following, जो बहुत इंटरेस्टिंग है। पिछले टेस्ट में मैंने पोम को एज इट इज सिमेट्री में रखा था, लेकिन यहाँ पे मैंने उनको जंबल कर दिया है, पोएट भी जंबल्ड है और पोम भी। तो फर्स्ट है यहाँ पर फॉग। फॉग से आपको याद आ गया, फॉग हम कहाँ से देखते हैं? कार में से। तो ये है, हमें इसका आंसर मिल गया कैरोलिन वेल्स। करेक्ट है ये? नो, दिस इज रॉन्ग। और देखिए एक और हमने याद किया था कि हम फॉग को कार में से देखते हैं और वो सैंड के ऊपर है। तो करेक्ट आंसर इज कार्ल सैंडबर्ग। तो ये हमने इसको मैच कर दिया। Second is the ball poem. Ball से कौन खेलता है? जॉन। जॉन देखो कहाँ पर है, ये रहा जॉन। तो ये हमने इसको यहाँ मैच कर दिया, John Berryman. Third for N A Gregory, three words में ही पोएट आ जाएगा और ये दिया है बिल्कुल लास्ट में William Butler Yeats. How to tell wild animals, tell well, yes, इसका आंसर है कैरोलिन वेल्स। उसके बाद है the tale of custard the dragon. Dragon से हमने क्या याद किया था? नाश। ये यहाँ सामने ही दिया हुआ है, ऑजडन नैश। उसके बाद है अमेंडा। अमेंडा का फ्रेंड कौन है? रॉबिन। रॉबिन ये नीचे दिया हुआ है सेकंड लास्ट में, Robin Klein. Fire and ice, ice से हमने क्या याद किया था? रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो ये आ गया यहाँ पर रॉबर्ट फ्रॉस्ट। उसके बाद है द ट्रीज। ट्रीज जिसके पास है वो कंट्री रिच है, तो कहाँ पर है ये? बिल्कुल पास में ही दिया हुआ है, this is Adrienne Rich. Dust of snow, snow आ गया फिर से, कौन है पोएट? रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो ये हम चले गए, ये बिल्कुल टॉप में दिया हुआ है रॉबर्ट फ्रॉस्ट। और लास्ट में बच गया a tiger in the zoo. Zoo में बंद किया हुआ है तो उसको लेस फ्रीडम मिली है, तो ये थर्ड नंबर पर गिवन है, ये भी हमने कंप्लीट कर दिया, लेस्ले नॉरिस। तो मैच द फॉलोइंग भी हमारा कंप्लीट हो गया। आगे चलते हैं। अब ये क्वेश्चंस हैं जैसे आपको एग्जाम में आने वाले हैं। अब आपके पोम और पोएट बिल्कुल पक्के हो चुके हैं, आप बिल्कुल गलती नहीं करोगे। So read the stanza and name the poem and the poet. Now this is the first stanza. And set such colour there, brown और ब्लैक और carrot, that young man in despair may love me for myself alone and not my yellow hair. यहाँ पर ये सब कौन बोल रहा है? एक लेडी बोल रही है। और ये किस पोम में से है? फिर से इसको पढ़ो और ध्यान से देखो किस पोम में से। पहले आपको पोम का नेम पता होना चाहिए। Tiger in the zoo, no, इसमें कोई लेडी नहीं है। How to tell wild animals, no.
Ball poem, no, इसमें तो एक बच्चा है। For N A Gregory, yes this is right, and poet is W B Yeats. तो हमारा जो डी ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट है। Second stanza, the pirate gaped at Belinda's dragon. अब ये पोम सबको अच्छे से पता है, फिर भी एक बार पूरा स्टेंजा पढ़ लो। And gulped some grog from his pocket flagon. He fired two bullets but they didn't hit, and Custard gobbled him every bit. जो पोम का नेम है उसमें भी कस्टर्ड आता है, कौन सी पोम है? तो ये हमें बिल्कुल क्लियर है, this is the tale of Custard the dragon. और पोएट कौन है? Ogden Nash. Third stanza, I am Rapunzel, I have not a care. यहाँ पे कौन सा बच्चा है जो बहुत परेशान हो गया अपनी मदर से और वो अपने आप को रेपुंजल की जगह पर इमेजिन कर रहा है। Life in a tower is tranquil and rare, I will certainly never let down my bright hair. तो कौन सी पोम है ये? How to tell wild animals? No. The ball poem? No. Amanda by Robin Klein? Yes, this is Amanda जो अपने आप को रेपुंजल इमेजिन कर रही है। Next stanza, has given my heart a change of mood and saved some part of the day I had rued. यहाँ पर पोएट बात कर रहा है कि छोटा सा एक इंसिडेंट ऐसा हुआ जिसने मेरे हार्ट को चेंज कर दिया। कौन सी पोम से है ये? First option dust of snow by Robert Frost. Yes, this is the right option. A में ही गिवन है डस्ट ऑफ स्नो। पोएट के ऊपर कुछ फ्लेक्स गिरते हैं और उसी से उसका मूड चेंज हो जाता है और पोएट है Robert Frost. Last stanza, though to distinguish beast of prey a novice might nonplus, the crocodile you always may tell from the hyenas thus. Hyenas come with merry smiles, but if they weep, they are crocodiles. यहाँ पर ये स्टेंजा इस बारे में है कि हम कैसे इन एनिमल्स को पहचान सकते हैं। तो कौन सी पोम में हमने पढ़ा था इतने सारे एनिमल्स के बारे में? Options are fire and ice, no. A tiger in the zoo, इसमें भी एनिमल है, नो, बट इसमें एक ही टाइगर की बात हो रही है। How to tell wild animals, yes this is correct, option number C, how to tell wild animals poem है और पोएट हैं कैरोलिन वेल्स। तो यहाँ पे आपके टोटल थ्री टेस्ट हुए हैं। जितना भी आपने स्कोर किया उसको आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें ताकि मुझे पता चल जाए आपको कितना याद हुआ है। और अगर आपके पास पोम और पोएट को याद करने का कोई और भी अच्छा तरीका है तो उसको भी जरूर मेंशन करें। तो ये है आंसर जो अभी आपने टेस्ट किया है स्टेंजा वाले, ये हैं पोम और ये हैं उनके पोएट। होप आपके बिल्कुल करेक्ट होंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। कोई भी न्यू सब्सक्राइबर्स हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you.